मल्टीमीडिया। इस वीडियो में हम मल्टीमीडिया के बारे में जानेंगे। मीडिया विभिन्न तत्व जैसे कि text, audio, video, animation, interactive feature, image को मिलाकर एक उचित और पूरा उत्पाद देता है। इस प्रक्रिया को मल्टीमीडिया के प्रारूप में परिभाषित किया गया है। मल्टीमीडिया मीडिया के कई रूपों का एकीकरण है। मल्टीमीडिया ने कंप्यूटर का उपयोग करके विभिन्न तरीकों और प्रौद्योगिकी के विकास के माध्यम से बनाए गए संयोजन को पेश करता है। उदाहरण के लिए मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन में ऑडियो और वीडियो शामिल किए गए हैं और मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर में एनिमेशन, साउंड और टेक्स्ट को शामिल किया गया है। मल्टीमीडिया सिस्टम। मल्टीमीडिया बुनियादी प्रणाली में निम्नलिखित भी शामिल है। इनपुट डिवाइस और सॉफ्टवेयर, आउटपुट डिवाइस, स्टोरेज समर्थन, इनपुट डिवाइस और सॉफ्टवेयर। इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड, माउस, स्कैनर और optical character recognition, OCR software, microphone और voice recognition software, digital camera और digital camera software, video camera भी शामिल है। आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस में monitor, speaker, sound card, data projector आदि शामिल है। बैंकिंग स्टोरेज। मल्टीमीडिया प्रस्तुति को स्टोर करने के लिए उपयोगकर्ता को बैंकिंग स्टोरेज की ज़रूरत पड़ती है। बैंकिंग स्टोरेज के लिए इस्तेमाल उपकरणों में से कुछ निम्नलिखित है। Hard disk, floppy disk, compact disc, USB flash drive. Multimedia के लाभ। यह सीखने की प्रक्रिया में सुधार करता है। यह भाव है कि उपयोगकर्ता प्रस्तुति को बैठकर देख सकता है, पाठ को पढ़ सकता है और ऑडियो सुन सकता है। यह उपयोगकर्ता द्वारा 2D और 3D वीडियो और गेम बनाने के लिए आसान है। मल्टीमीडिया डिज़ाइन में इस्तेमाल किए गए लोकप्रिय सॉफ्टवेयर निम्नलिखित है। 2D दो आयामी एनिमेशन उपकरण, फ्लैश, फोटोशॉप आदि। 3D तीन आयामी एनिमेशन उपकरण, ऑटोडेस्क माया, एडोब प्रीमियर आदि। मल्टीमीडिया की एप्लीकेशन।
मल्टीमीडिया कई तरीके और क्षेत्रों की किस्म में इस्तेमाल किया जा सकता है। यह इंटरैक्टिव वेबसाइट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह ऑनलाइन उपयोगकर्ता को और अधिक रोचक बना देता है क्योंकि यह एक वेब पेज बनाने के लिए अलग बिल्डिंग का उपयोग करता है। एजुकेशन, शिक्षा। यह जानकारी के एक स्रोत के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। शिक्षक पाठ को अधिक दिलचस्प बनाने के लिए मल्टीमीडिया प्रस्तुति का उपयोग कर सकते हैं। यह कंप्यूटर पर आधारित प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है। एंटरटेनमेंट, मनोरंजन। यह भारी मात्रा में मनोरंजन उद्योगों में प्रयोग किया जाता है। यह विशेष रूप से फ़िल्मों और एनिमेशन में विशेष प्रभाव जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मल्टीमीडिया गेम लोकप्रिय मनोरंजन का साधन है। आजकल एनिमेटेड फ़िल्में पहले से कहीं अधिक लोकप्रिय होती जा रही हैं। 3D फ़िल्मों के उदाहरण अवतार, आयरन मैन और एक्स मैन आदि हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान, अनुकार और नए उपकरणों की मॉडलिंग मल्टीमीडिया की मदद से प्रदर्शित की जा रही है।